हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज के स्टूडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे sleeveless blouse ki cutting जो हमारी वी शेप में बनेगी। तो यहाँ पे देखिए अस्तर को आप देख ही रहे हैं और एक नीचे वाला जो है मेन कपड़ा है और इसकी कटिंग में पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगी बिना बाजू की ब्लाउज की। तो देखिए फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें बाजू भी लगा सकते हैं, आइडिया सेम रहेगा, थोड़ा सा चेंजेस करना होगा हमें शोल्डर में। तो देखिए यहाँ पर अस्तर को अच्छे से फैलाएंगे और अस्तर को डबल फोल्ड यहाँ पे हम कर लिए हैं अपने साइज के हिसाब से। तो अस्तर डबल फोल्ड है, बंद भाग मेरे तरफ है, ओपन भाग आप देख सकते हैं। और यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, नीचे से हम कपड़े को सीधा कर लेंगे और कपड़े को सीधा करने के बाद से सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स, लंबाई हमें चौदह इंच रेडी करना है, तो एक इंच मार्जिन के साथ पंद्रह इंच में हम ले रहे हैं। तो आप कभी भी बैक पार्ट की कटिंग करें तो लंबाई को एक इंच बढ़ा कर के लें मार्जिन में यूज करने के लिए। तो यहाँ पर टोटल लंबाई हम लिए हैं पंद्रह इंच। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, यहीं पर ध्यान देना है कि शोल्डर में काफ़ी ध्यान देने वाली बात है। यहाँ पे शोल्डर हम सात इंच ले रहे हैं क्योंकि स्लीवलेस ब्लाउज है। अगर आपको बाजू इसमें लगाना है तो आप शोल्डर छः इंच लें। और गले की चौड़ाई देखिए हम साढ़े तीन इंच ले रहे हैं। और इस तरह से देखिए अब हम शोल्डर को यहाँ पे आधा इंच डाउन करेंगे क्योंकि यहाँ पे हम फुल शोल्डर लिए हैं। तो बोट नेक में भी या फिर कॉलर में भी जहाँ भी हम फुल शोल्डर लेते हैं तो आधा इंच हम डाउन करते हैं। और देखिए नीचे वाली मार्किंग से हम छः इंच आर्म होल की लंबाई ले लेंगे। तो यहाँ पे छः इंच पे मार्किंग कर दिए हैं और लाइन को सीधा कर लेंगे। तो स्लीवलेस ब्लाउज में आर्म होल की गोलाई हमें ज़्यादा कट नहीं करनी होती है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, छः इंच आर्म होल की लंबाई लिए हैं। और अब हम देखिए एक इंच दो पॉइंट पे इसमें हम गोलाई देंगे और यहाँ से ले लेंगे सीने का चौथाई भाग नौ इंच और दो इंच हमारा मार्जिन का। आप चाहें तो मार्जिन डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, अब हम लेंगे कमर का चौथाई भाग साढ़े सात इंच और एक इंच प्लेट का और दो इंच हमारा मार्जिन का। तो देखिए सिंपल इस तरह से हम मार्किंग कर लेंगे अपने साइज के हिसाब से। आप अपने साइज के हिसाब से मार्किंग कीजिएगा। और अब हम देखिए बैक पार्ट के आर्म होल में गोलाई दे रहे हैं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, आर्म होल में आपको थोड़ा बाहर की साइड करते हुए गोलाई देना है और एक बार गोलाई को ज़रूर चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, गोलाई सात इंच दो पॉइंट आ रहा है। तो अगर आप छत्तीस साइज ब्लाउज बना रहे हैं और बिना स्लीव का है तो सात इंच दो पॉइंट गोलाई आ रहा है, तो समझ लीजिए परफेक्ट गोलाई है।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम गले की लंबाई यहाँ से ले लेंगे ग्यारह इंच और ऊपर से गले की चौड़ाई हम लिए हैं साढ़े तीन इंच। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों में वी शेप देना है। तो जैसे कि बैक ओपन ब्लाउज है तो पहले हम एक चाप कपड़ा मार्किंग कर लेंगे बंद भाग की तरफ से, जो हमारी हुकाई पट्टी में ज्वाइंट होगी। और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, तिरछे में इस एकदम मिला लेंगे, इसको वी शेप दे देंगे। और इस लाइन को सीधा खींचने के बाद से थोड़ा सा देखिए हम बाहर के साइड करते हुए राउंड में शेप देंगे ताकि पहनने पे अच्छा लुक आए गले का। तो इस तरह से आधा इंच बाहर के साइड करते हुए हम गले में गोलाई दे दिए हैं और अब इसी मार्किंग के ऊपर हम कटिंग कर लेंगे। देखिए यहाँ पर एक कट लगाएंगे जहाँ पे सीने का चौथाई भाग आता है और बाहर वाली मार्किंग के ऊपर हम कटिंग कर लिए हैं। देखिए यहाँ पे कट लगा देंगे। तो यहाँ पर बैक पार्ट की जो कटिंग है हमारी कंप्लीट हो गई है। और अब देखिए फ्रेंड्स, नीचे से भी हम कपड़े को बराबर कर लेंगे और जो बचा हुआ अस्तर है उससे हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम गले को भी कट कर ले रहे हैं इस तरह से और इसमें टक्स की मार्किंग करेंगे इस तरह से। तो साइड से टक्स हम लिए हैं साढ़े चार और टक्स की लंबाई भी आप चार से पाँच इंच लें, क्योंकि डीप नेक में हमें टक्स लंबा नहीं लगाना होता है, नहीं तो लुक अच्छा नहीं आता है। तो बचे हुए कपड़े को डबल फोल्ड करेंगे और बंद भाग के तरफ बंद भाग को मिलाते हुए हम बैक पार्ट को रख लेंगे। आप देख सकते हैं इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए इस तरह से अच्छे से इसके ऊपर बैठा लेंगे और बस नीचे के साइड हमें आधा इंच लंबाई को बढ़ाना है, बाकी कुछ नहीं चेंजेस करना है। देखिए लंबाई में बस आपको आधा इंच बढ़ाना है। तो फ्रंट पार्ट जो है हम प्रिंसेस कट में बना रहे हैं, तो लंबाई में आप आधा इंच बढ़ा लीजिए। और देखिए कमर के साइड नीचे के साइड भी हम एक इंच बढ़ा लेंगे और ऊपर की साइड एक इंच में दो पॉइंट कम बढ़ा लेंगे, क्योंकि जब प्रिंसेस कट हम कट करते हैं उसे ज्वाइंट करते हैं तो हमारा कपड़े में मार्जिन यूज होता है, तो उसके लिए हम साइड से एक इंच बढ़ा लेते हैं। बाकी शोल्डर आर्म होल सेम रहेगा। देखिए इस तरह से। अब देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट पार्ट की मार्किंग हमारी यहाँ पे क्लियर हो चुकी है और अब हम फ्रंट पार्ट में आधा इंच अंदर के साइड करते हुए गुलाई दे दिए हैं आर्म होल में और अब इसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद से हम प्रिंसेस कट और गले की मार्किंग करेंगे। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है।
तो देखिए इसमें भी हम गले की चौड़ाई ऊपर से ले लेंगे साढ़े तीन इंच और गले की लंबाई यहाँ पे हम सात इंच में ले रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से इसे बड़ा या छोटा कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, सेम आइडिया से हम तिरछे में इसे मिला लेंगे, यानी वी शेप दे देंगे। और उसके बाद से देखिए आधा इंच बाहर की साइड करते हुए इस तरह से हम थोड़ा सा सेफ देंगे इसमें राउंड का, थोड़ा सा राउंड करते हुए इसमें सेफ देना है। तो फ्रंट पार्ट की जो गले की मार्किंग है वो हमारी कंप्लीट हो चुकी है और उसी मार्किंग के ऊपर गले को कट कर लेंगे। तो फ्रंट और बैक दोनों का गला हमारा वी सेफ ही रहेगा। और इस तरह से देखिए अब हम यहाँ पे टक्स पॉइंट निकालेंगे। तो छत्तीस साइज में टक्स पॉइंट हम दस इंच में दो पॉइंट कम लेते हैं। और देखिए साइड से इसे हम चार इंच ले रहे हैं क्योंकि चार इंच में आपको दो पॉइंट कम लेना है। इस तरह से देखिए ऊपर की साइड चार इंच में दो पॉइंट कम लेंगे और नीचे की साइड साढ़े तीन इंच लेंगे मार्जिन के साथ। ये पर यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स सीने का चौथाई भाग का मार्किंग करेंगे आधा इंच बढ़ाते हुए और यहाँ से दो इंच लेंगे, जहाँ भी फिटिंग की मार्किंग आ रही है वहाँ से दो इंच लेना है। तो देखिए इस तरह से स्क्वायर में बॉक्स को रेडी कर लेंगे और रेडी करने के बाद से देखिए इस तरह से जो जहाँ भी तीर का निशान आता है ना, उस निशान से हम अच्छे से जो हमारा टक्स पॉइंट है उसको मिलाते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो आपको प्रिंसेस कट में इस तरह से सेफ देना है। और अब हम देखिए नीचे की साइड दो इंच बढ़ा करके लेंगे, जो हम पफ के लिए सेफ देते हैं। तो एक इंच इस लाइन को बिल्कुल स्ट्रेट लेकर के जाएंगे और जो हमारा टक्स पॉइंट है उस पॉइंट से इस दोनों लाइन को इस तरह से शेप देते हुए मिला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कटिंग हमारी कंप्लीट होती है। इसी मार्किंग के ऊपर हम इसे कट कर लेंगे और कट करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स इसे मेन कपड़े के ऊपर रखेंगे। तो आपको अच्छे से लाइन को डार्क कर लेना है, देखिए इस तरह से। तो लाइन यहाँ पे हमारी डार्क हो चुकी है और कटिंग हम उस पर कर लिए हैं उसी मार्किंग के ऊपर और कपड़े को डबल फोल्ड कर लिए हैं मेन कपड़े को और बंद भाग की तरह बंद भाग को मिलाते हुए आपको अच्छे से बैठा लेना है अस्तर वाले पार्ट को और मेन कपड़े की कटिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स कटिंग हमारी यहीं पे कंप्लीट होती है। तो देखिए कभी भी मेन पार्ट को हम आधा इंच बढ़ा करके कट करते हैं ताकि अस्तर को हम मेन कपड़े से ज्वाइंट करें तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो और बाद में उस कपड़े को हम कट करके निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही कम टाइम में मैं आपको इस ब्लाउज़ की कटिंग समझाने की कोशिश की हूँ। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स की वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। आप चाहें तो इसमें बाजू भी लगा सकते हैं जो बॉर्डर साइड से निकला हुआ है उसका, पर यहाँ पे हम sleeveless ki cutting बता रहे हैं आपको, तो इसमें हम बाजू नहीं लगा रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा।